बैक टू स्कूल में आपका स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में 10 क्वेश्चन हम करेंगे और ये 10 के 10 क्वेश्चन आपके ज़रूरी होंगे child development और PEDAGOGY के लिए। टेट एग्ज़ाम हो, चाहे दिल्ली का, चाहे यूपी का, चाहे राजस्थान का, हर टेट एग्ज़ाम के लिए ये मोर देन एनफ होंगे। यानी कि आपके अंदर सीडीपी में 30 में से 30 लेने की अगर आग है तो आप इस पूरी वीडियो को देखना। इस पूरी वीडियो में जादुई क्वेश्चन दिए हैं मैंने, ऐसे क्वेश्चन जो एग्जामिनरों की पसंद होती है। आप कितने क्वेश्चन देखते हो यूट्यूब पर, क्या वो एग्जाम में आते हैं? नहीं आते हैं। तो क्यों ना ऐसे क्वेश्चन की वीडियो देखी जाए जहां से आपके एग्जाम में चीज़ें आएँ, क्योंकि मुश्किल, इजी, इनसे ऊपर उठकर हमें वो चीज़ें देखनी पड़ेगी जहां से आपके एग्जाम में चीज़ें आती हैं। तो पहले क्वेश्चन से शुरू करते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, हमारी ऐप को इंस्टॉल कर लीजिएगा, सब्सक्रिप्शन ले लीजिएगा, क्योंकि 90% से ज़्यादा चीज़ें हमारी ऐप के अंदर से ही CTET में आएंगी। तो आपके अंदर दम कितना है, चलो देखते हैं। पहले क्वेश्चन से देखते हैं। 10 में से 10 आ गए, मान जाऊंगा आपको, कमेंट कर देना। एक परिस्थिति में अर्जित ज्ञान दूसरी परिस्थिति में उपयोग करना क्या कहलाता है? मान लो आपको स्कूटी चलानी आती है और आप जब बाइक चलाना सीखेंगे तो आपको हेल्प होगी उससे, तो वो क्या कहलाएगा? सीखने की विधियां, सीखने का स्थानांतरण, सीखने में पठार या सीखने में रुचि। विधियों को बोलते हैं मेथड, स्थानांतरण को बोलते हैं ट्रांसफर, पठार को बोलते हैं प्लेटू और रुचि को बोलते हैं इंटरेस्ट। जब एक स्थिति में सीखी गई हुई चीज दूसरी चीज को सीखने में हेल्प करे, रोड़ा अटकाए या फिर कोई फर्क ना डाले, उसे सीखने का ट्रांसफर बोलते हैं। सीखने का ट्रांसफर तीन तरीके का होता है। ये जो होता है, एक तो होता है आपका शून्य जिसको जीरो बोलते हैं, एक होता है आपका पॉजिटिव और एक होता है आपका नेगेटिव। सीखने का शून्य स्थानांतरण, धनात्मक और ऋणात्मक। ऑप्शन नंबर बी यहां पर जो है ठीक आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन क्या कहलाता है? अनुभव का मतलब होता है एक्सपीरियंस। एक्सपीरियंस के द्वारा चेंज इन बिहेवियर क्या कहलाएगा बताओ। जब आप लगातार कोई काम करते हो फिर आपके व्यवहार में चेंज आ जाता है। जैसे कि आप लगातार साइकिल चलाना सीखते हो तो पहले दिन गिरते हो, दूसरे दिन गिरते हो, तीसरे दिन गिरते हो, फिर चौथे पांचवें दिन आप साइकिल चलाना सीख जाते हो, तो आपके व्यवहार में चेंज तो आ जाता है। तो एक्सपीरियंस के द्वारा चेंज इन बिहेवियर क्या कहलाएगा? स्मृति का मतलब मेमोरी, सीखना का मतलब लर्निंग, इसका मतलब मोटिवेशन और इसका मतलब चिंतन। क्या कहलाएगा बताओ? आंसर क्या लग रहा है आपको?
सीखना कहलाएगा लर्निंग। अगर लर्निंग की बात करें तो लर्निंग का मतलब ही होता है चेंज इन बिहेवियर। और ये कैसे होगा चेंज इन बिहेवियर? अनुभव द्वारा। और यहां पर ये जो अनुभव लिखा हुआ है, इस अनुभव का मतलब क्या है? अनुभव का मतलब है गलती कर करके सीखता, सीखना, गलती कर करके सीखना। क्योंकि आप जब भी कोई चीज सीखते हो उसके अंदर आप गलतियां कर करके ही सीखते हो, इसीलिए इसे अनुभव द्वारा चेंज इन बिहेवियर कहा गया है। और ये चेंज होता है परमानेंट। ऐसा नहीं है कि साइकिल आपने आज चलानी सीख ली तो दो साल, दो साल के बाद सीख भूल जाओगे, नहीं, ये परमानेंट होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है सांख्यिकी में वह रेखा चित्र जिसमें आवृत्तियों को स्तंभों के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है क्या कहलाता है? स्तंभ आकृति कहलाता है। स्तंभ आकृति, ये ऐसे ऐसे आप जो दर्शाते हो, स्तंभ आकृति, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विकास की किस अवस्था में बुद्धि का अधिकतम विकास होता है? बुद्धि का अधिकतम विकास किस अवस्था में होगा, बताइए मुझे। देखिए यहां पर दो चीजें, एक तो होता है पूर्ण विकास, एक होता है आपका अधिकतम। बताइए कब होगा? देखिए अगर मैं आपके बुद्धि की बात करूं तो बुद्धि की चार स्टेज हैं, बुद्धि के डेवलपमेंट की चार स्टेज हैं, जीन पियाजे ने बताया था। ये तो है आपकी इंद्रिय जनक, पूर्व संक्रियात्मक, मूर्त संक्रियात्मक और यहां पर अमूर्त संक्रियात्मक। पूर्ण विकास हो जाता है अमूर्त संक्रियात्मक में। अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था थी पियाजे की चौथी अवस्था। तो इसका टाइम पीरियड क्या था मूर्त संक्रियात्मक का? मूर्त संक्रियात्मक का था, ये था जीरो से दो, दो से सात, सात से ग्यारह, बारह से अठारह, और ये होती है आपकी किशोरावस्था। आंसर आएगा बुद्धि का अधिकतम विकास किशोरावस्था में होता है, क्योंकि जीन पियाजे के अनुसार जो चौथी स्टेज होती है अमूर्त संक्रियात्मक, उसके अंदर बुद्धि का जो है सबसे ज्यादा विकास क्यों होगा यह भी मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि किशोरावस्था के अंदर आप देखते हैं कि बच्चे के अंदर अमूर्त चिंतन पैदा हो जाता है। उसके अलावा बच्चे के अंदर जो है तर्क शक्ति का विकास हो जाता है। बच्चा अब यहाँ पर मूल्यांकन कर पाएगा। तीन शक्तियां जो मेन होती हैं, मूल्यांकन, विश्लेषण और विश्लेषण के बाद संश्लेषण। क्योंकि किशोरावस्था में जो मेंटल जो पावर होती है, जो हाई लेवल की होती है, जैसे मूल्यांकन करना, विश्लेषण करना, संश्लेषण करना, तर्क शक्ति का विकास होना, अमूर्त चिंतन बढ़ना, ये बुद्धि की किस अवस्था का जो है पहचान है, ये पहचान है अमूर्त संक्रियात्मक की। और ये जो अमूर्त संक्रियात्मक है ये पियाजे वाली स्टेज है और ये है फोर्थ स्टेज। तो किशोरावस्था यहां पर क्या हो जाएगा, आंसर आ जाएगा। अगला पांचवा क्वेश्चन देखते हैं। अब इस वीडियो को बीच में मत छोड़ के जाना, इतनी वीडियो देख लिया तो पूरी वीडियो देखो। शिशु का अधिकांश व्यवहार किस चीज के ऊपर बेस्ड होता है? अब देखिए शिशु जो होता है उसके अंदर बहुत ज्यादा आते हैं इमोशन। जब मान लीजिए उसको भूख लगी है, या फिर मान लीजिए उसको दर्द हो रहा है, या मान लीजिए उसे किसी चीज की नीड है, तो बच्चा क्या करेगा? बच्चा सीधी सी बात है रोएगा। जो उसका बिहेवियर होगा वो बेस होगा आपके बेसिक इंस्टिंक्ट पर, बेसिक इंस्टिंक्ट पर, जिसे क्या बोला जाता है, मूल प्रवृत्ति। तो याद रखना शिशु का अधिकांश व्यवहार अगर आपसे पूछे किस चीज के ऊपर बेस्ड होता है, तो आप आंसर लगा देंगे मूल प्रवृत्ति पर, मूल प्रवृत्ति पर। तो ऑप्शन नंबर ए यहां पर बिल्कुल ठीक आ जाएगा। ठीक है, चलो ठीक है, नेक्स्ट उस पर चलते हैं। इनसाइट द्वारा सीखने के सिद्धांत में कोहलर ने किस चीज के ऊपर प्रयोग किया? ये जो कोहलर था ये था गेस्टाल्टवादी। ये जो गेस्टाल्टवादी संप्रदाय था उसमें याद रखना, पहली बात तो इसका जनक कौन था? इसका जनक था वर्दमीर, या इसे वर्दीमर भी बोला जाता है। और इन्होंने वन मानुष पर किया था। किसके ऊपर किया था? वन मानुष। तो यहां पर आंसर आप क्या लगा देंगे? आंसर यहां पर आप लगा देंगे वन मानुषों पर। और ये जो वन मानुष था इसका नाम क्या था? अगर आपसे इसका नाम पूछा जाए तो, अगर आपसे इसका नाम पूछे तो इसका नाम था सुल्तान। तो ये जो इनसाइट द्वारा सीखने की बात की थी ये गेस्टाल्टवादियों ने की, जिसके जनक वर्दीमर थे। अब ये गेस्टाल्टवादी इनसाइट, इनसाइट अगर आपसे पूछे कब पैदा होती है, तो इसकी एक बात ध्यान रखना, ये जो इनसाइट होती है ये एकदम पैदा होती है। ये जो इनसाइट पैदा होगी ये एकदम पैदा होगी। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन क्या है एक बार देखते हैं। यह आवश्यक नहीं है कि उच्च बुद्धि वाले बच्चे डैश में भी उच्च होंगे। देखिए ये चीज आप हमेशा आप जो है पल्ले बांध के रखिए, जो चीज मैं आपको बताना चाहता हूं कि कोई बच्चा अगर इंटेलिजेंट है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो क्रिएटिव भी होगा। यहां पर यह बात बिल्कुल समझने की, समझने की है, यानी कि creativity is not controlled by intelligence, यानी कि एक इंटेलिजेंट बच्चा क्रिएटिव भी हो जरूरी नहीं है, ठीक है, याद रखना है। सृजनशील बच्चा क्रिएटिव हो जरूरी नहीं है। ऑप्शन नंबर ए काफी बार एग्जाम में आया है, बार बार आएगा, तो इतना ज्यादा एक्साइटेड होने की जरूरत नहीं है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपको पता होने चाहिए। ध्यान को केंद्रित करने की आंतरिक दशा क्या है? कंसंट्रेशन। आप कंसंट्रेशन, आप कंसंट्रेशन पावर बढ़ाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके बच्चे कंसंट्रेट करें। कब कंसंट्रेट करेंगे? जब उनको रुचि होगी। अब ये मैंने वीडियो बनाई, दो तरीके के बच्चे होंगे, अब तक तो 50% से ज़्यादा छोड़ के जा चुके होंगे शुरू के दो तीन क्वेश्चन देख के, लेकिन आप अभी तक रुके हुए हो। इसका रीज़न क्या है? इसके कई रीज़न है, जिसमें पहला रीज़न है मेन कि आपको इंटरेस्ट है इस चीज़ में, आपको मुझसे पढ़ना अच्छा लगता है। तो ध्यान को केंद्रित करने की अगर आंतरिक दशा आपसे पूछे, कंसंट्रेशन पावर उत्पन्न करने की या किसी चीज़ के ऊपर कंसंट्रेट करने की मेन रीज़न आपसे पूछे, आंतरिक दशा पूछे, तो रुचि होगी, जिसे बोला जाता है इंटरेस्ट। बच्चे इंटरेस्ट जिस चीज़ में लेते हैं उसी चीज़ के अंदर जो है ध्यान केंद्रित करते हैं। नौवां, निम्न में से किस विधि का उपयोग स्मृति को मापने के लिए नहीं किया जाता है? स्मृति का मतलब होता है मेमोरी। कौन सी ऐसी विधि होगी जिसका यूज आप मेमोरी मापने के लिए नहीं करेंगे? प्रत्या-, प्रत्याहन विधि, इसका यूज भी होता है। पहचान विधि, तार्किक विधि, पुनः सीखना। देखिए तार्किक विधि, तार्किक विधि किसी काम को करने की विधि है। याद रखना, अगर आपसे पूछे कि तार्किक विधि, तार्किक विधि किसी कार्य को करने की विधि है, कार्य को करने, या फिर कहें प्रॉब्लम सॉल्विंग, ये एक प्रॉब्लम सॉल्विंग है, ना कि ये जो है स्मृति के मापने के लिए यूज होती है। देखिए स्मृति का मापना मतलब कि बच्चा कितना जो उसने समझा था, सीखा था, याद किया था, उसको दोबारा से रिकॉल कर पा रहा है, उसे बोला जाता है। तो चाहे प्रत्यावाहन विधि हो, चाहे पहचान विधि हो, चाहे पुनः सीखना विधि हो, इन तीनों विधियों में पिछली चीजें जो सीखी थी उसको याद करने से रिलेटेड कुछ ना कुछ है। लेकिन ये जो तार्किक विधि है ये किसी चीज को सॉल्व करने से रिलेटेड है, प्रॉब्लम सॉल्व करने से। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट, प्रासंगिक अंतर्बोध टी ए टी का परीक्षण किसने किया था? बताइए, बताइए मुझे। ये जो परीक्षण था दोस्त, प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण, टी ए टी का विकास किसने किया था? ये दसवां क्वेश्चन है दोस्त आपके लिए। साइमंड, होल्ट्जमैन, मरे या बैलक ने? बताओ। ये क्वेश्चन आपको देना है इसका आंसर, और ये आंसर आप कहां पर देंगे? नीचे कमेंट बॉक्स में। यार कमेंट बॉक्स में आप बहुत कंजूसी करते हो यार। मैं देखता हूं किसी वीडियो पर अगर 500 लाइक भी हैं, अगर मान लो किसी वीडियो पर 500 लाइक हैं, तो उसके ऊपर कमेंट पता है कितने मिलेंगे? कमेंट मिलेंगे 30। कमेंट किया करो यार, वो क्या बात है। आपके लिए ही कमेंट बॉक्स दिया गया है। और आपको जो दिक्कतें थी कि स्मार्ट बोर्ड होना चाहिए, अच्छी क्लास होनी चाहिए, वो सारी चीज़ें तो पूरी हो चुकी हैं। और आज की क्लास में भी आपने फ़र्क देखा होगा कि कितनी अच्छी क्लास थी। सारी क्लासेज अब स्मार्ट बोर्ड पर ऐसे ही चला करेंगी, ठीक है। तो इस वीडियो को लाइक करना, और ख़ास करके CTET के बच्चे, reet के बच्चे, एम पी टेट, यूपी टेट, जो भी टेट एग्जाम है, आप जल्दी से सब्सक्राइब करें चैनल को। और हमारी बैक टू स्कूल की एंड्रॉयड एप्लीकेशन भी है, उसको भी इंस्टॉल करें दोस्तों। जैसे ही आप उसको इंस्टॉल करेंगे, सब्सक्रिप्शन लें, 90% से ज़्यादा क्वेश्चंस आपके वहाँ से आ जाएंगे। नई नई चीज़ें मैं डालता रहता हूँ वहाँ पर। तो चलिए दोस्त, नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात करता हूँ। इस वीडियो को ज़रूर आगे पहुँचाना है, लाइक शेयर करना है, आपके लिए और वीडियोज़ आती रहेंगी। अब हमें टाइम को बदलना है, अब हमें दोबारा से यूट्यूब के ऊपर छाना है, और इसमें मुझे आपकी मदद चाहिए। तो दबा के लाइक शेयर करो। Take care.